हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है MEDICA IIT WING में। और हम लोग कर रहे हैं बच्चों क्वेश्चन सीरीज। क्वेश्चन सीरीज में हम लोग पहुंच गए हैं chapter number 8, cell the unit of life. आज बच्चों हम यहाँ से अच्छे अच्छे क्वेश्चन को करेंगे और इन क्वेश्चनों से ढेर सारे अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट को सीखेंगे। आइए देखते हैं हम लोग का आज का पहला क्वेश्चन क्या है। जो फर्स्ट क्वेश्चन है बच्चों वो ये है, the most likely method used to determine the structural detail of a cell organelle is. कह रहा है कि किस मेथड से हम किसी सेल के स्ट्रक्चर को देख सकते हैं। कह रहा है ऑटो रेडियोग्राफी करते हैं तब हम किसी सेल के स्ट्रक्चर को देख सकते हैं। कह रहा है माइक्रो डिसेक्शन के द्वारा हम किसी सेल स्ट्रक्चर को देख रहे हैं। थर्ड ऑप्शन कह रहा है इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से हम किसी सेल स्ट्रक्चर को देख रहे हैं। और फोर्थ ऑप्शन में कह रहा है फेज कॉन्ट्रास्ट माइक्रोस्कोप से हम किसी स्ट्रक्चर को देख सकते हैं। तो हम लोग जानते हैं अगर किसी सेल के स्ट्रक्चर को देखना हो, अगर किसी सेल के स्ट्रक्चर को देखना हो तो हम लोग किसका यूज करते हैं बच्चों, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का यूज करते हैं। इस क्वेश्चन में जो ऑप्शन सही होगा ऑप्शन नंबर थर्ड इसमें सही होगा बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number second. Question number second में क्या पूछ रहा है, कह रहा है omni cellula e cellula, that means new cells arise from pre existing cells, this statement was given by. बच्चों जब सेल थ्योरी आया था, सेल थ्योरी रेडॉल्फ स्लाइडेन और स्लाइडेन और स्वान ने दिया था, स्लाइडेन और स्वान ने सेल थ्योरी दिया था, लेकिन ये प्री एग्जिस्टिंग सेल उन्होंने ये नहीं बता पाए थे कि सेल आगे एग्जिस्ट कैसे करते हैं। इस चीज को मॉडिफाइड किया था, इस चीज के बारे में बताया था बच्चों किसने, रडोल्फ, रडोल्फ वर्चो ने, रडोल्फ वर्चो ने, यानी ओमनी सेलुला, ओमनी सेलुला ई सेलुला बच्चों किसने दिया था, रडोल्फ वर्चो ने दिया था। इसमें ऑप्शन नंबर सेकंड इसका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। Question number third, question number third में क्या रहा है, कॉलम फर्स्ट दिया गया है, कॉलम फर्स्ट दिया गया है।
क्वेश्चन नंबर थर्ड में देखते हैं बच्चों, कह रहा है मैच कराइए, कुछ के कॉलम फर्स्ट दिए गए हैं और कुछ के कॉलम सेकंड दिए गए हैं। कह रहा है कि इनको आप मैच कराइए कि कौन सा कॉलम किससे मैच करेगा। देखते हैं, कह रहा है लीवेनहॉक, लीवेनहॉक का किससे मैच करेगा बच्चों? First saw and described a living cell, यानी ए का फर्स्ट से मैच करेगा। रॉबर्ट ब्राउन डिस्कवरी या डिस्कवर्ड द न्यूक्लियस। स्लीडेन ने क्या किया था? आइए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। स्लीडेन ने क्या किया था? इन्होंने all plant cell are composed of different kinds of cell, और स्वान ने क्या किया था? Presence of cell wall is unique to plant cell. यानी बच्चों ए का फर्स्ट हो गया था, बी का थर्ड हो गया था, सी का फोर्थ हो जाएगा और डी का सेकंड हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? आइए चेक करते हैं, आइए चेक करते हैं। ए का फर्स्ट होगा, ए का फर्स्ट तीन में दिया गया है, बी का थर्ड होगा, बी का थर्ड दो में दिया गया है, सी का फोर्थ होगा, सी का फोर्थ ए में दिया गया है और डी का सेकंड होगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा बच्चों? इसमें ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा, इसमें ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Question number fourth, question number fourth में क्या पूछ रहा है बच्चों, देखते हैं। कह रहा है तरुण, स्पेलिंग सही कर लीजिएगा बच्चों, यहाँ मिस्टेक है। Tarun observed a slide of white blood cell. कह रहा है तरुण एक स्लाइड को ऑब्जर्व कर रहा है जो कि व्हाइट ब्लड सेल का है, under the microscope. His teacher asked him to draw the diagram. उसके टीचर ने उसको उसका डायग्राम बनाने के लिए किया। Select the diagram which should be by Tarun. Tarun इनमें से कौन से डायग्राम को सेलेक्ट करेगा? आइए देखें बच्चों, आइए ये जानते हैं हम लोग, रेड ब्लड सेल का डायग्राम है, ये व्हाइट ब्लड सेल का डायग्राम है। और तरुण कौन से डायग्राम को ऑब्जर्व किया था? व्हाइट ब्लड सेल के डायग्राम को ऑब्जर्व किया था। व्हाइट ब्लड सेल के डायग्राम को उसने ऑब्जर्व किया था चूंकि, इसलिए वो कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करेगा? ऑप्शन नंबर बी इसमें सेलेक्ट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। Question number five, question number five में क्या पूछ रहा है? क्वेश्चन नंबर फाइव में कह रहा है फिल इन द ब्लैंक करना है।
Are the self replicating extra chromosomal segments of double standard circular and naked DNA present in the bacterial cell. कह रहा है कि एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए जो बैक्टीरियल सेल में पाया जाता है उसको क्या बोलते हैं? हम लोग जानते हैं बच्चों उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं प्लाज्मिड। प्लाज्मिड कैसा होता है? डबल स्टैंडर्ड सर्कुलर डीएनए। तो इसमें क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में कौन सा ऑप्शन सही होगा? पहला ऑप्शन है प्लाज्मिड, दूसरा ऑप्शन है न्यूक्लियोइड, तीसरा ऑप्शन है मीजोसोम, चौथा ऑप्शन है बैक्टीरियोफेज। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा बच्चों? ऑप्शन नंबर फर्स्ट प्लाज्मिड इसमें सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं question number six. Question number six में देखते हैं बच्चों क्या पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में पूछ रहा है, कह रहा है <clears throat> prokaryote cells are generally fill in the blank करना है and multiply then the eukaryotic cell. कह रहा है प्रोकैरियोटिक सेल की बात करें जनरली यूकैरियोटिक सेल के कंपैरिजन में क्या होगा? तो जनरली क्या होते हैं बच्चों, जनरली ये होते हैं स्मॉलर, और मल्टीप्लाई कैसे करते हैं? मल्टीप्लाई बहुत तेजी के साथ करते हैं, मल्टीप्लाई बहुत तेजी के साथ करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं फास्टर। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? आइए देखते हैं। पहला कर रहा है स्मॉलर, दूसरा कर रहा है स्लोअर, दूसरे ऑप्शन पहला कर रहा है लार्जर, दूसरा कर रहा है स्लोअर, तीसरे ऑप्शन पहला कर रहा है स्मॉलर, दूसरा कर रहा है फास्टर, चौथे ऑप्शन में पहला कर रहा है लार्जर, दूसरा कर रहा है फास्टर। तो कौन सा सही होगा? पहला होगा स्मॉलर और दूसरा होगा फास्टर। इसका ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। Question number seven, question number seven में क्या पूछ रहा है बच्चों? क्वेश्चन नंबर सेवन में कह रहा है glycocalyx mucilaginous sheath of a bacterial cell may occur in the form of loose sheath called, क्या बोलते हैं इसको? और it may be thick and tough, फिर उसको क्या बोलेंगे? तो क्या बोलते हैं बच्चों? लूज शीथ सेल को क्या बोलते हैं बच्चों? लूज शीथ सेल को बोलते हैं slime layer. Loose sheath cell को क्या बोलते हैं बच्चों? लूज शीथ सेल को बोलते हैं स्लाइम लेयर। और जो टफ होता है उसको क्या बोलते हैं? टोस्ट बोलते हैं कैप्सूल। तो स्लाइम लेयर और कैप्सूल। आइए चेक करते हैं कौन सा ऑप्शन सही होगा। पहला ऑप्शन कैप्सूल स्लाइम लेयर, दूसरा स्लाइम लेयर कैप्सूल, तीसरा मीजोसोम कैप्सूल, चौथा मीजोसोम स्लाइम लेयर। तो कौन सा सही होगा? स्लाइम लेयर और capsule. Option number second question number seven का सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number eight. Question number eight में क्या पूछ रहा है बच्चों? क्वेश्चन नंबर एट में पूछ रहा है, कह रहा है कि <clears throat> क्वेश्चन नंबर 8 में कह रहा है correct sequence of layers of bacterial cell envelope from outward to inward is. कह रहा है कि क्या करेक्ट सीक्वेंस होगा बैक्टीरियल सेल का बाहर से अंदर की तरफ। तो क्या होगा बच्चों, हम लोग जानते हैं सबसे बाहर क्या पाया जाता है। सबसे बाहर जो पाया जाता है बच्चों वो होता है ग्लाइको, ग्लाइकोकैलिक्स, ग्लाइकोकैलिक्स। उसके बाद क्या पाया जाता है बच्चों, ग्लाइकोकैलिक्स के बाद क्या पाया जाता है, ग्लाइकोकैलिक्स के बाद पाया जाता है सेल वॉल। सेल वॉल के बाद क्या पाया जाता है बच्चों, सेल वॉल के बाद पाया जाता है सेल मेम्ब्रेन। सबसे पहले ग्लाइकोकैलिक्स, फिर सेल वॉल और फिर उसके बाद सेल मेम्ब्रेन। चेक करते हैं, सबसे पहले ग्लाइकोकैलिक्स, फिर उसके बाद क्या पाया जाएगा बच्चों, सेल वॉल, और फिर क्या पाया जाएगा, सेल मेम्ब्रेन। यानी इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा, इसमें ऑप्शन नंबर थर्ड सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 में क्या पूछ रहा है बच्चों, कह रहा है mesosome are the infolding of cell membrane. Mesosome जो होते हैं फोल्ड होके सेल मेम्ब्रेन बनाते हैं, which are represent in both prokaryote and eukaryote, दोनों में नहीं, बस प्रोकैरियोट में देखने को मिलता है बैक्टीरिया के सेल में। दूसरा कह रहा है help in cell wall formation, help in cell wall formation, DNA replication and respiration. बिल्कुल ये cell wall formation, DNA replication और रिस्पायरेशन में मदद करते हैं। तीसरा क्या कह रहा है बच्चों, तीसरा स्टेटमेंट है increase, increase the surface area of plasma membrane. यानी बच्चों इसमें दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट करेक्ट होगा। आइए चेक करते हैं, पहला और दूसरा, दूसरा और तीसरा, पहला और तीसरा, पहला दूसरा तीसरा, तो दूसरा और तीसरा इसमें करेक्ट होगा। इसमें ऑप्शन नंबर सेकंड बच्चों करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछ रहा है। Next question, question number 10। Question number 10 में पूछ रहा है, क्वेश्चन नंबर 10 में बोल रहा है कि if you remove the fimbriae from, if you remove the fimbriae from the, from the bacterial cell, which of the following would you accept of happens? कह रहा है कि अगर बैक्टीरियल सेल से फिम्ब्री को रिमूव कर दिया जाए तो क्या होगा इनमें से। पहला कह रहा है the bacteria could no longer swim, दूसरा कह रहा है bacteria would no adhere to the host tissue, तीसरा कह रहा है transportation of molecule across the membrane would stop. चौथा कह रहा है the shape of bacteria would change. तो क्या होगा बच्चों, अगर हम बैक्टीरिया से फिम्ब्री को रिमूव कर दे तो क्या होगा? बैक्टीरिया से अगर हम लोग फिम्ब्री को रिमूव कर दें तो bacteria is not adhere to the host tissue. इसमें ऑप्शन नंबर सेकंड इसका करेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर सेकंड इसका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 में क्या पूछ रहा है बच्चों? कह रहा है the type of ribosome found in prokaryote. Prokaryote में हम लोग जानते हैं सेवेंटी एस राइबोसोम पाया जाता है। तो पहला ऑप्शन कह रहा है एट्टी एस टाइप, दूसरा सेवेंटी एस टाइप, तीसरा थर्टी एस टाइप, चौथा फिफ्टी एस टाइप। तो कौन सा होगा बच्चों? Seventy S type. Next question की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 में क्या पूछ रहा है बच्चों? क्वेश्चन नंबर 12 में पूछ रहा है, क्वेश्चन नंबर 12 में पूछ रहा है, कह रहा है कि polyribosome, polyribosome are aggregation of. कह रहा है पॉलीराइबोसोम का एग्रीगेशन होता है तो क्या होता है? राइबोसोम और आरआरएनए, परऑक्सीसोम। कह रहा है several ribosome held together by a string of mRNA. चौथा कह रहा है आरआरएनए। तो क्या होगा बच्चों? हम लोग जानते हैं several ribosome held together by a string of mRNA. mRNA string में ढेर सारे लग जाते हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों? पॉलीराइबोसोम। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 में क्या पूछ रहा है? क्वेश्चन नंबर 13 में कह रहा है कि plant cell differ from animal cell. Plant cell animal cell से डिफर करता है इन हैविंग क्या पाया जाता है? सेल वाल सही है, प्लास्टिड सही है, लार्ज सेंट्रल वैक्यूल तीनों पाए जाते हैं। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा बच्चों? इसमें फोर्थ ऑप्शन सही होगा, all of these plant cell animal cell से डिफर करता है क्योंकि इसके पास ये तीनों की तीनों बातें पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 में क्या रहा है कि कुछ नाम दिए गए हैं ए बी सी डी, आप इनको बताइए ए क्या है, बी क्या है, सी क्या है और डी क्या है। तो ए क्या है बच्चों? ए है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ए क्या है बच्चों? ए है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। बी क्या है बच्चों? बी है न्यूक्लियस। सी क्या है बच्चों? सी आइए यहां लिख लेते हैं। सी क्या है बच्चों? सी है माइटोकॉन्ड्रिया।
सी है माइटोकॉन्ड्रिया। डी क्या है? डी आइए यहाँ पे लिख लेते हैं। डी क्या है? डी है गोल्जी कॉम्प्लेक्स। आइए, ए है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, बी है न्यूक्लियस, सी है माइटोकॉन्ड्रिया, डी है गोल्जी कॉम्प्लेक्स। चेक करते हैं, ए क्या है? ये है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, बी क्या है? बी है न्यूक्लियस, सी क्या है? सी है माइटोकॉन्ड्रिया, डी क्या है? डी है गोल्जी कॉम्प्लेक्स। कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसमें सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 15, क्वेश्चन नंबर 15 में क्या पूछ रहा है? कह रहा है which chemical property is shared by all type of lipids forming the plasma membrane. कह रहा है शुगर कंपोनेंट्स, दूसरा कह रहा है ग्लिसरॉल बैकबोन, तीसरा कह रहा है फॉस्फेट ग्रुप, चौथा कह रहा है हाइड्रोफोबिक रीजन। तो कौन सा सही होगा बच्चों? Chemical property is shared by all type of lipids forming the plasma membrane, उसको हम लोग बोलते हैं बच्चों हाइड्रोफोबिक रीजन। क्या बोलते हैं बच्चों? हाइड्रोफोबिक रीजन बोलते हैं। कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन नंबर डी यानी फोर्थ ऑप्शन इसका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 में क्या पूछ रहा है? क्वेश्चन नंबर 16 कह रहा है lipids are arranged, lipids are arranged within the membrane. Lipids arrange होता है विथ इन द मेम्ब्रेन, तो क्या बोलते हैं बच्चों इस केस में क्या होता है? कुछ इस तरीके से अरेंज होता है, हम लोग जानते हैं। तो कह रहा है कि पहला ऑप्शन कह रहा है polar head towards inner slides and hydrophobic tail, गलत है। कह रहा है both heads and tail towards outer side, गलत है। कह रहा है head towards outer side and tail towards inner side, सही है। तीसरा कह रहा है head and tail towards inner side, गलत। तो कौन सा बात सही होगा बच्चों? ऑप्शन नंबर थर्ड इसमें सही होगा। हेड जो होता है वो बाहर की तरफ होता है, हेड जो होता है वो बाहर की तरफ होता है, टेल जो होता है वो अंदर की तरफ होता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 17, क्वेश्चन नंबर 17 में क्या पूछ रहा है? क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है the most abundant lipid, the most abundant lipid in the cell membrane is. जो most abundant lipid cell membrane में पाए जाते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं? उसको हम लोग बोलते हैं फास्फोलिपिड।
Glycerides. Most abundant lipid जो पाए जाते हैं सेल मेम्ब्रेन में क्या बोलते हैं? फास्फोग्लिसराइड। लाइए चेक करते हैं, क्यूटिन, ग्लाइकोलिपिड्स, स्टेरॉइड्स, फास्फोग्लिसराइड्स, क्या बोलते हैं बच्चों इसको? फास्फोग्लिसराइड्स बोलते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। Question number 18, question number 18 में क्या पूछ रहा है? कह रहा है cell recognition and adhesion are facilitated by components of plasma membrane. These components are generally protein molecule alone, पहला ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन कह रहा है लिपिड्स एलोन, तीसरा ऑप्शन कह रहा है बोथ लिपिड एंड प्रोटीन, चौथा ऑप्शन कह रहा है ग्लाइकोलिपिड एंड ग्लाइकोप्रोटीन। हम लोग जानते हैं बच्चों कि <clears throat> लिपिड से जाके जुड़ेगा तो क्या बनाएगा? लिपिड से जुड़ेगा तो बनाएगा ग्लाइकोलिपिड्स, और प्रोटीन से जुड़ेगा बच्चों तो क्या बनाएगा? ग्लाइकोप्रोटीन। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें? इसका ऑप्शन नंबर फोर्थ सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 में कह रहा है कि कुछ डायग्राम दिए गए हैं, उनको आइडेंटिफाई करिए ए से डी तक। आइए देखते हैं। पहला क्या है? शुगर है। दूसरा क्या है बच्चों? दूसरा है प्रोटीन। तीसरा क्या है बच्चों? लिपिड बाई लेयर है, लिपिड बाई लेयर है। और चौथा क्या है बच्चों? चौथा है इंटीग्रल प्रोटीन। आइए चेक करते हैं। कह रहा है शुगर पहला ऑप्शन, शुगर, दूसरा प्रोटीन, तीसरा लिपिड बाई लेयर, चौथा इंटीग्रल प्रोटीन। आइए चेक करते हैं कौन से ऑप्शन में मैच कर रहा है। करेक्ट मैच करते हैं। ऑप्शन नंबर फर्स्ट देखते हैं, ए, बी में सेकंड, सी में थर्ड और डी में फोर्थ। तो पहला ऑप्शन इसमें मैच कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। Question number 20। Question number 20 में क्या पूछा है? क्वेश्चन नंबर 20 में पूछा है कि according to the modern concept, modern concept के अनुसार सेल मेम्ब्रेन जो होता है कैसा होता है। तो सेल मेम्ब्रेन जो होता है बच्चों, सॉलिड पहला ऑप्शन कर रहा है, दूसरा कर रहा है क्वासी फ्लूइड, तीसरा कर रहा है फ्लूइड, चौथा कर रहा है सॉलिडिफाइड शीथ। तो कैसा होता है बच्चों ये? ये होता है क्वासी फ्लूइड। कैसा होता है? क्वेसी फ्लूइड्स होता है। कौन सा ऑप्शन इसमें सही होगा? इसमें ऑप्शन नंबर सेकंड सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 में क्या पूछ रहा है? क्वेश्चन नंबर 21 में पूछ रहा है, कह रहा है the molecules in membrane, the molecules in the membrane that limits its permeability are the, किसका होता है बच्चों? पहला ऑप्शन कह रहा है कार्बोहाइड्रेट्स का होता है, दूसरा कह रहा है फास्फोलिपिड्स का होता है, तीसरा कह रहा है प्रोटीन का होता है, चौथा कह रहा है वाटर का होता है। तो कह रहा है molecules that membrane that limits its permeability are the, किसके लिए परमिबिलिटी ये जो है बनाए रखता है? तो फास्फोलिपिड के लिए बनाए रखता है। कौन सा ऑप्शन इसमें सही होगा? ऑप्शन नंबर सेकंड 21 का सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आते हैं 22 के पास। 22 में क्या पूछ रहा है? 22 में पूछ रहा है, कह रहा है which of the following is an energy, energy dependent process, यानी एटीपी का यूज कौन करेगा? एटीपी का यूज जो करेगा उसको हम लोग बोलते हैं एक्टिव ट्रांसपोर्ट, एक्टिव ट्रांसपोर्ट। और जो एटीपी का यूज नहीं करता है उसको हम लोग बोलते हैं पैसिव ट्रांसपोर्ट, पैसिव ट्रांसपोर्ट। तो इसमें एटीपी का जो यूज करेगा क्या बोलेंगे? पहला कर रहा है फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन, दूसरा कर रहा है एक्टिव ट्रांसपोर्ट, तीसरा कर रहा है इंडो ऑस्मोसिस, चौथा कर रहा है एक्सो ऑस्मोसिस। तो क्या बोलेंगे बच्चों? एक्टिव ट्रांसपोर्ट। इसका ऑप्शन नंबर सेकंड सही होगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आते हैं 23 के पास। क्वेश्चन नंबर 23 में क्या पूछ रहा है? क्वेश्चन नंबर 23 में कह रहा है, कह रहा है कि dye injected into a plant cell might be able to enter an adjacent cell दो थ्रो क्या होगा? पहला कह रहा है कि माइक्रोट्यूब्यूल होगा, दूसरा कह रहा है कि माइक्रोफिलामेंट्स होगा, तीसरा कह रहा है प्लाज्मोडेस्मेटा होगा, चौथा कह रहा है टाइट जंक्शन होगा। तो क्या बोलते हैं बच्चों इसको? इस तरीके के करेक्टर को हम लोग बोलते हैं प्लाज्मोडेस्मेटा कनेक्शन। इस तरीके के कनेक्शन को बोलते हैं। कोई दो सेल है, किन्हीं दो सेल के बीच में जो कनेक्शन बन के आता है, इसी कनेक्शन को हम लोग बोलते थे प्लाज्मोडेस्मेटा कनेक्शन। इसी की बात कर रहा है। इसमें ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों, हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन नंबर 24 में क्या पूछ रहा है? कह रहा है which organelle is not a part of endomembrane system. Endomembrane system का कौन से इनमें से पार्ट नहीं होगा? हम लोग जानते हैं बच्चों इंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में ईआर आता है, इंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में गोल्जी अपरेटस आता है, इंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में लाइसोसोम आता है, इंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में वैक्यूल आता है, इंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में वैक्यूल आता है। ये चार चीजें इंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में आती हैं, इनमें से कौन सा नहीं होगा? ईआर इंडोमेम्ब्रेन सिस्टम का पार्ट है बच्चों, गोल्जी कॉम्प्लेक्स इंडोमेम्ब्रेन सिस्टम का पार्ट है बच्चों, लाइसोसोम इंडोमेम्ब्रेन सिस्टम का पार्ट है, और कौन नहीं होगा? माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया इंडोमेम्ब्रेन सिस्टम का पार्ट नहीं होता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number 25, fill in the blank करना है, भरना है। करा is the directly connected to the outer nuclear membrane. करा है आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से हम लोगों ने देखा था ये न्यूक्लियस है और उसके बाद न्यूक्लियस के चारों तरफ जो जुड़ा था बच्चों वो जुड़ा था कौन? ईआर। यानी आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन में कौन जुड़ता है बच्चों? ईआर। ईआर के बाद यहाँ पे कौन जुड़ा था? गोल्जी बॉडी। उसके बाद फिर वैक्यू, लाइसोसोम और वैक्यूल्स हम लोग पढ़े थे। तो कौन जुड़ता है पहले आउटर मेम्ब्रेन में कौन, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के आउटर सिस्टम में कौन जुड़ता है बच्चों? ईआर, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। आइए चेक करते हैं, mitochondria, Golgi body, ER, chloroplast. Option number third ER इसमें करेक्ट होगा। आज के लिए इतना ही बच्चों। अगर आपको ये क्वेश्चन सीरीज अच्छा लग रहा हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारे वीडियोस को लाइक करिए। इसी तरीके से हम ढेर सारे क्वेश्चन आपके सामने लेके आएंगे और हम लोग अच्छे-अच्छे कॉन्सेप्ट को सीखेंगे। आज के लिए इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद।